तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu qawaid यानी कि urdu grammar का एक बहुत ही ज़्यादा मस्त, ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने वाले हैं। नाम है Ism e zameer। क्या है Ism e zameer, ये तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में बता भी चुकी हूँ, एक बार फिर से बता दे रही हूँ। Ism e zameer कहते हैं जो इस्म किसी दूसरे इस्म की जगह इस्तेमाल हो, यानी कि जो लफ्ज़ किसी नाम के जगह यूज़ किया जाता है। जैसे कि मैं ये बोलूँ कि सलीमा आई, खाना खाई और फिर थोड़ा देर आराम करके वह चली गई, तो सलीमा की जगह मैं बोल रही हूँ क्या, वह, वह चली गई। तो एक नाम की जगह मैं कौन सा लफ्ज़ यूज़ की, वह, तो वह को बोलेंगे Ism e zameer। अगर मैं ये बोलती कि सलीमा आई, सलीमा खाना खाई, सलीमा थोड़ा देर आराम की, फिर सलीमा चली गई, बार बार सलीमा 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 नाम लेना अच्छा नहीं ना लग रहा है, इसीलिए नाम को बार बार लेने से बचने के लिए नाम की जगह लफ्ज़ यूज़ किया जाता है, वह, तुम या फिर हम सब या, या फिर हम लोग, ठीक है। तो नाम के जगह पर जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है उसी को कहते हैं Ism e zameer, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Ism e zameer की किस्में पढ़ने वाले हैं, यानी कि Ism e zameer के कितने टाइप होते हैं ये पढ़ने वाले हैं, और हर एक टाइप को एकदम डीपली समझेंगे। और यहाँ से आप लोग के एग्ज़ाम में नो डाउट हंड्रेड परसेंट हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, ठीक है। तो हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा और वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा ताकि हर एक एक पॉइंट समझ में आ जाए। Ism e zameer की पांच किस्में हैं, यानी कि पांच टाइप है, याद रखिएगा। यानी कि जो नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ होता है ना, उसको पांच हिस्सों में डिवाइड किया गया है, उसकी पांच टाइप होती है। पहला है ज़मीर मुतलक या फिर Zameer shakhsi इसको कहते हैं। दूसरा है Zameer ishtifhami और इसी को कहते हैं इंग्लिश में इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। और ज़मीर तीसरा है ज़मीर क्या इशारी, Zameer ishari इसको डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहते हैं इंग्लिश में। और चौथा है Zameer mausooli जिसको इंग्लिश में कहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन। और पांचवा है zameer tankeeri। तो ये पांच टाइप आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे, ताकि सभी लोगों का भला हो, सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा पाएंगे, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके स्टार्टिंग में ही आप लोग शेयर कर दें, ठीक है। अब चलिए सुनाऊँ without any delay, let's go to start. Ism e zameer की पांच किस्मों को एक एक करके हम लोग समझते हैं। सबसे पहला है ज़मीर मुतलक, जिसको Zameer shakhsi भी कहते हैं। क्या है ज़मीर मुतलक? ज़मीर मुतलक उस ज़मीर को कहते हैं जो किसी शख्स के नाम के जगह पर इस्तेमाल हो, यानी कि किसी शख्स के नाम के जगह पर जो ज़मीर यूज़ किया जाता है उसे ही को कहते हैं Zameer shakhsi या फिर शमीर ज़मीर मुतलक। अब आप लोग कहेंगे तो फिर इसमें ज़मीर और ज़मीर मुतलक में अंतर ही क्या है? इसमें ज़मीर भी उसी को कहते हैं जो किसी नाम के बदले में यूज़ हो, किसी इंसान, जगह या फिर किसी भी चीज़ के नाम के बदले में यूज़ होता है उसे इसमें ज़मीर कहते हैं, उस लफ्ज़ को। और ज़मीर मुतलक भी वही है जो किसी शख्स के नाम के बदले में यूज़ हो, उसी को ज़मीर मुतलक कहते हैं। फिर दोनों में अंतर ही क्या है? यहाँ पर थोड़ा सा माइनर सा अंतर है, समझिए यहाँ पर क्या अंतर है। इसमें ज़मीर किसी भी शख्स, किसी भी जगह या फिर किसी भी चीज़ के नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है उस नाम को कहते हैं इसमें ज़मीर। लेकिन ज़मीर मुतलक उस नाम, उस लफ्ज़ को कहते हैं जो सिर्फ शख्स के नाम के जगह पर यूज़ हो, यानी कि किसी इंसान के नाम की जगह पर जो लफ्ज़ यूज़ होता है उसको कहते हैं ज़मीर मुतलक या फिर Zameer shakhsi. शख्स यानी कि किसी भी इंसान के नाम की जगह पर जो लफ्ज़ यूज़ हो उसे Zameer shakhsi या फिर ज़मीर मुतलक कहते हैं। लेकिन इसमें ज़मीर किसी भी शख्स का भी नाम हो सकता है, जगह का भी नाम हो सकता है या फिर किसी भी चीज़ का नाम हो सकता है, तो उस नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ होता है उसको इसमें ज़मीर कहते हैं। तो इन दोनों में थोड़ा सा का अंतर है। अब देखिए Zameer shakhsi के भी तीन टाइप होते हैं। पहला है Zameer Mutakallim, दूसरा है Zameer Hazir और तीसरा है Zameer Gayeb. इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, यहाँ से आप लोगों को एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है? दर्ज ज़ैल में Zameer Mutakallim कौन है, और आप लोग को बताना रहेगा, तो समझ लीजिए यहाँ पर Zameer Mutakallim किसे कहते हैं। इसको उत्तम पुरुष हिंदी में कहा जाता है। फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन आप लोग पढ़े होंगे ना इंग्लिश में, वही वाली बात है यहाँ पर। Zameer Mutakallim जिस ज़मीर का यूज़ खुद के लिए हो उसको कहते हैं Zameer Mutakallim, यानी कि बोलने वाले के लिए जो ज़मीर यूज़ किया जाता है, जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है उसी को कहते हैं Zameer Mutakallim. जैसे कि मैं, हम या फिर हम सब, मैं, हम, हम सब, ये सब खुद के लिए जो ज़मीर यूज़ किया जाएगा ना उसको Zameer Mutakallim कहा जाएगा। और Zameer Hazir किसको कहते हैं? सुनने वाले के लिए जिस ज़मीर का यूज़ किया जाता है ना उसी को कहते हैं Zameer Hazir, यानी कि जो बंदा सुन रहा हो। Zameer Mutakallim तो हो गया जो बंदा बोल रहा हो, जैसे कि मैं बोल रही हूँ तो मैं, हम, हम सब, ये सब हो जाएगा क्या Zameer Mutakallim. लेकिन जो बंदा सुनता है, जो इंसान, जो व्यक्ति हमारी बातों को सुन रहा है, जो हमारे सामने हाजिर है, उस व्यक्ति के नाम के जगह जो ज़मीर यूज़ किया जाता है उस ज़मीर को क्या कहते हैं? Zameer Hazir, यानी कि जो व्यक्ति हाजिर है हमारे सामने और हमारी बात को सुन रहा हो तो उसको क्या कहते हैं? Zameer Hazir. जैसे कि तुम, तुम लोग, तुम सब, ये सब क्या है? Zameer Hazir है। ठीक है। तीसरा है Zameer Gayeb. Zameer Gayeb उस ज़मीर को कहते हैं जो अन्य पुरुष के लिए इस्तेमाल हो। Zameer Gayeb को क्या कहते हैं हिंदी में? अन्य पुरुष, या फिर इंग्लिश में थर्ड पर्सन आप लोग बोल सकते हैं, यानी कि जो बंदा हाजिर नहीं है, जिसके बारे में बात की जा रही हो, जिसके बारे में बात की जाए उस व्यक्ति के नाम के जगह जो ज़मीर यूज़ किया जाता है उस ज़मीर को कहते हैं Zameer Gayeb. जैसे कि वह, वह लोग, वह सब, ठीक है। तो ये सब क्या, मतलब ये सब वह, वह लोग, वह सब, ये सब क्या हो जाएगा? Zameer Gayeb हो जाएगा। मतलब जो व्यक्ति हाजिर नहीं है, जिस व्यक्ति के बारे में बात हो, थर्ड पर्सन, जिस व्यक्ति के बारे में, जिस इंसान के बारे में बात होती है, उस इंसान के नाम के जगह जो ज़मीर यूज़ किया जाता है उस ज़मीर को कहते हैं Zameer Gayeb, याद रखिएगा। तो Zameer Mutakallim, मैं अभी मैं बोल रही हूँ तो मैं बोल रही हूँ, मैं ये काम कर रही हूँ, हम सब ये बोल रहे हैं, ये सब हम सब, हम लोग, ये सब क्या हो जाएगा? Zameer Mutakallim. Zameer Hazir कहते हैं तुम मेरी बात सुन रहे हो ना, तो जो सामने वाला व्यक्ति मेरी बात को सुन रहा है उसका कोई ना कोई नाम होगा, लेकिन उसका नाम लेने के बजाय मैं तुम यूज़ कर रही हूँ, तो तुम हो जाएगा Zameer Hazir. जो सुनने वालों के लिए ज़मीर इस्तेमाल हो उसे Zameer Hazir, तो तुम, तुम सब, तुम लोग, ये Zameer Hazir हो जाएगा। लेकिन Zameer Gayeb जो इंसान है ही नहीं, जिसके बारे में बात हो, जिस इंसान के बारे में बात की जाए वो बंदा गायब हो, नहीं हो, जिसके बारे में बात होती है, जिस इंसान के बारे में, उस इंसान के नाम की जगह पर जो ज़मीर यूज़ किया जाता है उसे Zameer Gayeb कहते हैं। थर्ड पर्सन इंग्लिश में वह, वह लोग, वह सब। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, Zameer ishtifhami kise kahte hai? Zameer ishtifhami को इंग्लिश में इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, एकदम आसान है। जो ज़मीर सवाल पूछने के लिए या फिर कुछ बात दरियाफ्त करने के लिए इस्तेमाल हो उस ज़मीर को कहते हैं Zameer ishtifhami. Zameer ishtifhami का एग्जाम्पल जैसे कि लिख दी हूँ मैं, कौन, क्यों, कहाँ, कैसे। कौन से आप लोग पूछेंगे, कौन आया, कौन गया, सवाल पूछा जा रहा है ना, तो कौन, क्यों, कहाँ, क्यों आए हो तुम, कहाँ जा रहे हो, कैसे तुमने ये काम कर लिया, तो ये सवाल पूछा जा रहा है, बात को दरियाफ्त किया जा रहा है। तो इस तरह के ज़मीर को कौन, क्यों, कहाँ, कैसे, इस तरह के ज़मीर को क्या बोलेंगे? Zameer ishtifhami. इस्तिफ़हाम का मतलब समझिए कि पूछना, ठीक है। Zameer ishari, ये तो नाम से ही क्लियर है, जिस ज़मीर का यूज़ इशारा करने के लिए किया जाए उस ज़मीर को कहते हैं Zameer ishari. जैसे कि वह, वह चला गया, यह, वह, यह, ये सब क्या हो जाएगा? Zameer ishari. और चौथा है Zameer mausooli. Zameer mausooli उस ज़मीर को कहते हैं जिस मतलब जिसको मुकम्मल होने के लिए, जिसका मतलब मानी मुकम्मल होने के लिए साथ का जुमला होना ज़रूरी हो। जैसे कि जिस, अगर मैं ये बोलूँ कि जिसने मेरी कलम चुराई है और उसके आगे बोलूँ ही ना, तो आप लोग सुनेंगे ना, रुकेंगे, आप लोगों को लगेगा कि हाँ आगे ये और कुछ भी बोलेंगी, क्योंकि अभी जुमला जो है ना मुकम्मल नहीं हुआ है, इसके आगे वाला जुमला भी अभी बाकी है। तो आप लोग रुक कर सुनेंगे या फिर पूछेंगे कि बताइए आगे क्या बोलना चाह रही हैं आप। तो मैं बोलूँगी कि जिसने मेरी कलम चुराई है वो मुझे वापस करो।
तो देखिए वह मुझे वापस करो, तो जब मैं ये बोल दी तो पूरा जुमला सेंटेंस का जो अर्थ है वो समझ में आने लगा, मुकम्मल हो गया, मतलब मानी मुकम्मल हो गया। तो ये ऐसे है ना जिस जिसने जो कुछ, ये ऐसे ज़मीर है जिस जो कि सामने वाले जुमले यानी कि साथ वाले जुमले के बिना अपना अर्थ बताते ही नहीं है, मतलब बताते ही नहीं है, मतलब इनको कंप्लीट अर्थ देने के लिए ज़रूरी है कि साथ वाला जुमला हो, तो उस तरह के ज़मीर को कहते हैं Zameer mausooli, ठीक है। और पांचवा जो है zameer tankeeri, तो zameer tankeeri उस तरह के ज़मीर को कहते हैं जो गैर मुअय्यन शख्स के लिए इस्तेमाल हो, मतलब जिस शख्स को, जिस इंसान को आप नहीं जानते हो उसके लिए जो ज़मीर यूज़ करेंगे उसी को कहेंगे zameer tankeeri. मतलब जिस इंसान को आप नहीं जानते हैं उसका कोई ना कोई नाम तो होगा, लेकिन आप नाम के बदले जो लफ्ज़ यूज़ करेंगे, जिसको आप कुछ भी नहीं जानते, उसका नाम भी नहीं जानते हैं, तो उस नाम, उसके, उस व्यक्ति के नाम के बदले जो लफ्ज़ यूज़ करेंगे उसी को कहेंगे zameer tankeeri. जैसे कि कोई, कोई आया है, कोई आया है, उसका नाम आप नहीं जानते क्योंकि आप उसको खुद नहीं जानते, वो आपके लिए गैर है, तो उस व्यक्ति के नाम के बदले कौन सा लफ्ज़ यूज़ किए, तो कोई, कोई आया है, तो कोई क्या हो जाएगा, zameer tankeeri. उसी तरह है बाज़, कुछ, ये सब क्या है, zameer tankeeri है। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया होगा। बस आज के इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, आगे की टॉपिक को हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे। I hope आप लोग को यहाँ तक हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिख कर पूछ लीजिएगा। और बाकी आज के इस वीडियो में जो कुछ भी आप लोग को समझाई, अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ एक एक चीज़ समझ में आया है, और वीडियो को लाइक कर दें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो तुरंत लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग को रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो शेयर कर दें, और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।